ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो धनु से लेकर मीन तक के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये वीडियो है आने वाले हफ्ते के saptahik rashifal के बारे में, यानी कि सत्ताईस नवंबर से तीन दिसंबर। मेरा saptahik rashifal चंद्रमा की गति पर आधारित होता है। चंद्रमा एक ऐसे ग्रह हैं जो बहुत तेज अपना राशि बदलते हैं और अलग अलग भावों में, अलग अलग राशियों में जब पूरे हफ्ते में उनका गोचर होता है तो अलग अलग ग्रहों से युति योग संबंध बनता है। तो इन सब चीज़ों का क्या प्रभाव आपके जीवन पर रह सकता है, ये आधार मेरे saptahik rashifal का होता है। यदि आपको अपनी लग्न राशि पता है वहां से ऑब्जर्व कीजिएगा, बहुत ज़्यादा सटीकता बैठेगी। जिनको नहीं पता वो चंद्र राशि से भी अवश्य ऑब्जर्व कर सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं। शुरुआत करेंगे धनु के साथ। आपके लिए चंद्रमा सत्ताईस नवंबर को आपके छठे भाव में यानी कि अपनी उच्च की राशि में रहेंगे और वृषभ में, और उनतीस नवंबर सुबह के दो बजे तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का छठे भाव में आना मिला जुला प्रभाव देता है। अटके कार्य बनते हैं लेकिन फ्रस्ट्रेशन की हद नहीं होती। व्यक्ति व्यर्थ की चिंताओं में अपने आप को लिप्त कर लेता है। तो यहाँ पे अटका हुआ पैसा, अटका हुआ कार्य बन सकता है। लीगल कार्य जो बन अटक रहे थे पूर्ण हो सकते हैं। सरकारी कार्य पूर्ण हो सकते हैं। क्यों? क्योंकि सूर्य की दृष्टि है तो सरकारी कार्य पूर्ण होंगे। मंगल की दृष्टि है, लीगल कार्य पूर्ण हो सकते हैं। छठे और बारहवें का प्रभाव है, ये भी लीगल कार्यों को पूर्णता की तरफ लेकर जा सकता है। लेकिन व्यर्थ की चिंताएं आपको बहुत तंग करेंगी। जितना उस पर नियंत्रण रख सकते हैं अच्छा है, क्योंकि सूर्य की दृष्टि है तो पूर्णिमा योग है, ये सेंसिटिविटी को और बढ़ा देता है। और मंगल की दृष्टि है तो गुस्सा भी आएगा, और यहाँ पे चंद्रमा जब होते हैं तो फ्रस्ट्रेशन के साथ एंगर भी आता है। तो हफ्ते का शुरुआती भाग गुस्से पर, फ्रस्ट्रेशन पर, व्यर्थ की चिंताओं पर, वास्तविकता से दूर जाने वाले विचारों पर आपको नियंत्रण रखना है। जितना कर लेंगे उतना अच्छा है, जितना नहीं कर पाएंगे उतना आपके लिए प्रॉब्लम क्रिएट होने वाली है, ध्यान रखिएगा। अच्छी चीज़ यह है कि यहाँ पर दो विपरीत राजयोगों का संगम हो रहा है, क्योंकि चंद्रमा आठवें घर के स्वामी हैं, छठे भाव में बैठे हैं, विपरीत राजयोग बनता है। मैं बता चुका हूं कि चंद्रमा का विपरीत राजयोग इतना स्ट्रांग नहीं होता, लेकिन यहाँ पर मंगल भी विपरीत राजयोग बना रहे हैं और उनकी दृष्टि यहाँ पर चंद्रमा पर रहेगी, आमने सामने एक दूसरे के होंगे। तो ये विपरीत राजयोग कहीं ना कहीं अच्छा साबित हो सकता है। अटके कार्य पूर्ण हो सकते हैं। चंद्र मंगल योग अपने आप में धन कमाने के लिए बहुत अच्छा होता है, तो भौतिक जीवन अच्छा है। बाकी जो नेगेटिव चीजें मैंने कही ध्यान रखेंगे तो अच्छा है। नवांशा के अनुसार थोड़ा आपको लगेगा कि लोग आपको अवॉइड करते हैं, आपकी बातों को सुनते नहीं है, एक अकेलेपन का एहसास रहेगा। दशांशा, कार्यक्षेत्र में कंट्रोल रखिएगा चीज़ों का, क्योंकि बहुत बिजी रहने वाले हैं, जॉब करते हो या बिजनेस करते हो। लव लाइफ ठीक है, वैवाहिक जीवन में गुस्सा आ सकता है, झगड़े हो सकते हैं। स्टूडेंट्स, ग्लानि की भावना रहेगी, बहुत कुछ कर सकते थे लेकिन कर नहीं पाए, ये भाव बार बार मन में आएगा। सेहत के अनुसार पेट के रोग और आपको अगर कोई कफ रोग है तो वो बढ़ सकता है। जहां तक सर्वाष्टक की बात है, आपका भाग्य स्थान बली है, ये अच्छा है, कहीं ना कहीं भाग्य का साथ मिलेगा। उनतीस नवंबर सुबह के करीबन दो बजे के आसपास चंद्रमा अपना राशि परिवर्तन करेंगे और आपके छठे भाव को छोड़ देंगे और आपके सप्तम भाव में उनका गोचर हो जाएगा। चंद्रमा का सप्तम में आना वैसे तो न्यूट्रल होता है, बहुत अच्छा बहुत बुरा दोनों ही नहीं कहा जाता। थोड़ी प्रॉब्लम यह है कि चंद्रमा अष्टम के स्वामी है, तो जब अष्टम के स्वामी सप्तम में आएंगे और लग्न को देखेंगे प्रॉब्लम्स बढ़ेंगी, अनिश्चितता आएगी। दूसरा, बुध की राशि में चंद्रमा अच्छा प्रभाव नहीं देते, नेगेटिव नहीं होते हैं, मैं पहले बता चुका हूं, लेकिन डबल माइंडेड हो जाते हैं। और दूसरा, बुध की दृष्टि भी रहेगी, यहाँ पर भी व्यक्ति गलत निर्णय लेता है, बिजनेस में गड़बड़ हो सकती है। और कहीं ना कहीं जो लोग पब्लिक फील्ड से जुड़े हैं, पॉलिटिक्स में है या मतलब कि जो सोशल बहुत सोशली बहुत पॉपुलर है, उनको अपनी इमेज को लेकर यहाँ पे बहुत कॉन्शियस रहना पड़ेगा। गड़बड़ हो सकती है, नाम बिगड़ सकता है। कहीं ना कहीं कोई बड़ा निर्णय लेने से दूर रहिएगा, वो आपका आपका नुकसान करा सकता है। नवामसा कुंडली बता रही है कि अपनी मन की प्रॉब्लम शेयर कीजिएगा अपनों के साथ। दशांशा, अगर बिजनेस करते हैं तो कंपेयर कीजिए कि कहाँ पे प्रॉब्लम हो रही है, आपके कॉम्पिटिटर्स क्यों आगे निकल रहे हैं। लव लाइफ शांत रहेगा, वैवाहिक जीवन अपूर्णता पूर्णता में कन्वर्ट होती हुई दिख रही है, सही समय है। स्टूडेंट्स, ओवर एक्साइटमेंट बहुत तंग करेगी, शांत रहेगा। सेहत के अनुसार जिनको किडनी की प्रॉब्लम है दिक्कत बढ़ेगी, हार्मोनल प्रॉब्लम तंग करेगी। सर्वाष्टक में आपका तीसरा भाव अत्यंत बली है, ओवर एक्साइटमेंट ओवरऑल बढ़ सकती है, कंट्रोल रखना है। एक दिसंबर सुबह के करीबन दस बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करेंगे और आपके अष्टम भाव में प्रवेश कर जाएंगे और सप्ताह के अंत तक उनका गोचर यहीं पर रहेगा। चंद्रमा का अष्टम में आना बहुत अच्छा नहीं होता। आ, ये हफ्ता ऐसा ही है जहाँ पे पहले छठे भाव का प्रभाव फिर आठवें भाव का प्रभाव, तो चंद्रमा को बहुत कहीं ना कहीं सहूलियत नहीं मिल रही है। अष्टम के चंद्रमा पुनः कहूंगा विपरीत राजयोग बना रहे हैं, लेकिन चंद्रमा का अकेले विपरीत राजयोग बहुत ज़्यादा शुभता नहीं देता। हाँ, कुछ छोटा मोटा कार्य टकरा होता है तो पूर्ण हो सकता है। हाँ, यह है कि चंद्रमा अपनी राशि के होकर धन स्थान को देखेंगे तो यहाँ पे धन लाभ के योग आपके अचानक से बन सकते हैं। गुरु से क्योंकि केंद्र में है तो गजकेसरी योग बनता है। बस आपको हफ्ते के अंत में भी यही कहूंगा कि कोई बड़ा निर्णय मत लीजिएगा, क्योंकि अष्टम के चंद्रमा व्यक्ति को गलत निर्णय लेने पर मजबूर करते हैं, इतना डिल्यूजन में डाल देते हैं कि व्यक्ति को लगता है कि वो कुछ गलत कर ही नहीं रहा है, और जब वो कर देता है फिर एक हफ्ते बाद रियलाइज होता है कि मैंने क्या कर डाला। इसलिए कोई बड़ा निर्णय अगर नहीं लेंगे तो मेरे हिसाब से अच्छा रहेगा। नवामसा कुंडली बता रही है कि थोड़ा शांत रहेगा। दशांशा के अनुसार कार्यक्षेत्र में आगे बढ़ने के अवसर मिल सकते हैं, अपूर्ण कार्य पूर्ण हो सकते हैं। लव लाइफ ठीक है, शांति बनाकर रखेंगे, ज़्यादा नहीं बोलेंगे, अच्छा रहेगा। वैवाहिक जीवन बहुत अकेलापन का एहसास होगा, आपको लगेगा कि आपके लाइफ पार्टनर आपको समझते नहीं है। स्टूडेंट्स बहुत डिल्यूजनल रहेंगे, वास्तविकता से दूर दिख रहे हैं।
थोड़ा सा अपने ऊपर नियंत्रण रखेगा। सेहत के हिसाब से इन्फेक्शन तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका दसवां भाव अत्यंत बली है, तो कार्य क्षेत्र में आगे बढ़ने के अवसर अचानक से मिल सकते हैं। उपाय के स्वरूप में महादेव का गंगा जल से अभिषेक कर कर शिव चालीसा का दो बार पाठ करना है। चलते हैं Capricorn यानी कि मकर की तरफ। आपके लिए चंद्रमा सत्ताईस नवंबर को आपके पंचम भाव में रहेंगे यानी कि वृषभ राशि में, और उनतीस नवंबर सुबह के दो बजे तक उनका गोचर वहीं पर रहेगा। पंचम के चंद्रमा वैसे अच्छे होते हैं क्योंकि केंद्र के स्वामी है, त्रिकोण में बैठे हैं, राजयोग है, लक्ष्मी योग है, तो शुभतापूर्ण समय जाएगा। मंगल की दृष्टि भी है तो ये चंद्र मंगल योग बन रहा है क्योंकि परस्पर दृष्टि भी है, और सूर्य की दृष्टि तो पूर्णिमा योग भी बन रहा है। तो ये समय हफ्ते का शुरुआती भाग वाला आपका अच्छा रहेगा। मंगल लाभ स्थान के स्वामी है, चंद्रमा केंद्र के स्वामी है, लक्ष्मी स्थान में बैठे हैं, लाभ प्राप्ति के लिए बहुत अच्छा समय है। और सूर्य कहीं ना कहीं आपके लाभ स्थान में बैठे हैं लेकिन आठवें घर के स्वामी हैं, तो ये अचानक से धन लाभ का योग भी आपका दिखाता है। तो हफ्ते का शुरुआती भाग धन के स्वरूप में बहुत अच्छा रहेगा, लेकिन चंद्रमा चंचल है और जब चंद्रमा उच्च के होते हैं, पूर्णिमा के होते हैं, तो चंचलता चपलता और बढ़ जाती है। तो यहाँ पर ओवर थिंकिंग से बचना है, आपको ज़्यादा विचार नहीं आने देने। खैर विचारों पर कंट्रोल अगर व्यक्ति कर ले तो उससे अच्छी चीज़ क्या है, लेकिन कोशिश करना है कि ओवर थिंकिंग से बचना है, अपने आप को दूर रखना है, क्योंकि ये समय अच्छा है, इसको वेस्ट नहीं करना ओवर थिंकिंग के द्वारा। नवामसा कुंडली बता रही है बहुत शुभ समय है। दशांशा कार्यक्षेत्र में आगे बढ़ने का अवसर मिलेगा। जो लोग सरकारी जॉब करते हैं बहुत अच्छा समय है। जो बिजनेस करते हैं लाभ प्राप्त होगा। बिजनेस में कुछ कार्य अटक रहा था पूर्ण हो सकता है। लव लाइफ बहुत शुभ समय है। वैवाहिक जीवन कंट्रोलिंग मत बनिएगा, जहां कंट्रोलिंग बनने का कोशिश किया प्रॉब्लम बढ़ेगी। जहां तक स्टूडेंट्स की बात है, आ, मन नहीं लगेगा किसी भी चीज़ पर, तो वो एक प्रॉब्लमेटिक चीज़ दिख रही है। सेहत के अनुसार पेट के रोग और एंग्जाइटी तंग करेगी। जहां तक सर्वाष्टक की बात है, आपका अष्टम भाव अत्यंत बली है, एंग्जाइटी थोड़ा सा यहाँ से भी दिखा रहा है। उनतीस नवंबर सुबह के करीबन दो बजे के आसपास चंद्रमा अपना राशि परिवर्तन करेंगे और आपके पंचम भाव को छोड़कर छठे भाव में आ जाएंगे और एक दिसंबर सुबह के दस बजे तक उनका गोचर यहीं पर रहेगा। चंद्रमा का छठे घर में आना बहुत अच्छा नहीं माना जाता, व्यर्थ की चिंताएं बहुत बढ़ती हैं। और यहाँ पर प्रॉब्लम यह है कि बुध की राशि में है, बुध की दृष्टि भी है, तो ये बता रहा है कि बहुत कंफ्यूज रहेंगे, छोटी छोटी बातें आपको विचलित कर देंगी, कहीं ना कहीं फ्रस्ट्रेशन बहुत रहेगा, कोई मजाक भी आपसे करेगा वो भी आपको चुभ जाएगा। और ये वो समय है जब संबंध भी बिगड़ सकते हैं, professional as well as personal. तो यहाँ पर जितना शांति रखेंगे, फ्रस्ट्रेशन से दूर रहेंगे, रिएक्टिव कम रहेंगे, उतना अच्छा रहेगा। नवांशा के अनुसार कम बोलेगा, बहुत कम बोलेगा। दशांशा के अनुसार ओवर एक्साइटमेंट से बचना है, ज़्यादा बोलने से कार्यक्षेत्र में भी बचना है। लव लाइफ अच्छा है, सब कुछ ठीक दिख रहा है। वैवाहिक जीवन भी ठीक है, शांति बनाकर रखना है, कुछ ज़्यादा एक्सपेक्ट मत कीजिएगा यहाँ पर। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, आप बहुत शॉर्टकट्स ले रहे हैं, बहुत कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं और ये आगे चलकर आपके रिजल्ट में कॉम्प्रोमाइज़ करेगा, इसलिए शॉर्टकट्स मत लीजिएगा। सेहत के अनुसार पेट के रोग तंग करेंगे।
नींद ढंग से नहीं आएगी। सर्वाष्टक में आपका धन स्थान बली है तो कुछ अटका हुआ पैसा वापस आ सकता है। एक दिसंबर सुबह के करीबन दस बजे के आसपास चंद्रमा फिर से अपना राशि परिवर्तन करेंगे और आपके सप्तम भाव में ही आकर विराजमान हो जाएंगे, यानी कि अपनी खुद की राशि कन्या कर्क राशि में, और सप्ताह के अंत तक उनका गोचर यहीं पर रहेगा। चंद्रमा का आ, सप्तम भाव में आना कहीं ना कहीं न्यूट्रल माना जाता है, लेकिन क्योंकि अपनी राशि के होंगे, स्ट्रांग होंगे और राजयोग भी बनाएंगे, और ये राजयोग बनाता ग्रह जब लग्न को देखेगा तो लग्न पर भी राजयोग का प्रभाव आएगा। तो बिजनेस करने वालों के लिए अच्छा समय है और कहीं ना कहीं नाम बनाने के लिए भी, रिकॉग्निशन प्राप्त करने के लिए अच्छा समय है, अपने टैलेंट को लोगों के सामने रखने के लिए अच्छा समय है। तो ये समय का लाभ उठाएंगे तो अच्छा रहेगा। नवामसा कुंडली बता रही है कि नयापन जीवन में आता हुआ दिख रहा है। दशांशा, कार्य क्षेत्र में थोड़ा साहस दिखाना पड़ेगा। लव लाइफ तो ठीक दिख रही है, वैवाहिक जीवन में बहुत कम बोलिएगा, थोड़ा अपने अपने लाइफ पार्टनर की चिंताओं और उनकी ज़रूरतों दोनों का ही ध्यान आपको यहाँ पर रखना है। स्टूडेंट्स बहुत थका हुआ अपने आप को महसूस करेंगे, अपनी फिजिकल और मेंटल सेहत पर ध्यान दीजिएगा। सेहत की बात करें तो जिनको किडनी की प्रॉब्लम है परेशानी बढ़ेगी। सर्वाष्टक में आपका भाग्य स्थान बली है तो ये भाग्य का साथ आपको हफ्ते के अंतिम भाग में अवश्य मिलेगा। उपाय के स्वरूप शनि चालीसा का तीन बार पाठ करके शनि महाराज को तीन सरसों के तेल के दिए आपको अर्पण करने हैं। कुंभ यानी कि एक्वेरियस की तरफ आपके लिए चंद्रमा सत्ताईस नवंबर को आपके चौथे भाव यानी कि वृषभ राशि में रहेंगे और उनतीस नवंबर सुबह के दो बजे तक उनका गोचर वहीं पर रहेगा। चंद्रमा का चौथे भाव में आना कारको भावनाशाय दोष उत्पन्न करता है, बहुत अच्छा नहीं होता, आ, लेकिन देखना पड़ता है कि चंद्रमा की स्थिति कैसी है, क्योंकि उच्च के हैं तो थोड़ा सा स्ट्रेंथ मिल जाता है। और एक और अच्छी चीज़ है कि दो दिग्बली दो दिग्बली ग्रह यहाँ पर चंद्रमा को देखेंगे, सूर्य और मंगल दिग्बली हैं। दूसरा, सूर्य की दृष्टि है तो सूर्य का प्रकाश है पूरा, तो ये पूर्णिमा योग बन गया। और मंगल की दृष्टि है और मंगल अपनी राशि में बहुत स्ट्रांग होकर दिग्बली होकर बैठे हैं, तो यहाँ पर चंद्र मंगल योग भी बन गया। इमोशनल लेवल पर टर्मोइल रहेगा, इमोशनल लेवल पर अप्स एंड डाउन्स रहेंगे, नो डाउट। माता जी की सेहत खराब हो सकती है, घर में टेंशन हो सकती है, लेकिन कहीं ना कहीं करियर में आगे बढ़ने के लिए, बिजनेस में आगे बढ़ने के लिए, कार्यक्षेत्र में धन धन बढ़ाने के लिए, मेटलिस्टिक हैप्पीनेस के लिए समय बहुत अच्छा रहेगा। चंद्र मंगल योग अपने आप धन के लिए अच्छा होता है, तो ये समय भौतिक जीवन के लिए आपको बहुत अच्छा रिजल्ट दे सकता है, आगे बढ़ने का अवसर मिल सकता है, लाभ उठाइएगा, लेकिन मानसिक और इमोशनल दोनों ही सेहत पर आपको ध्यान देना है। जहां तक नवामसा कुंडली की बात है, अकेलापन बहुत महसूस होगा। दशांशा के अनुसार कार्य क्षेत्र में उलझने आएंगी, लेकिन कुछ अच्छा करने का अवसर मिल सकता है। लव लाइफ ठीक है, ठीक ठाक है। वैवाहिक जीवन आराम से चीज़ों को आगे बढ़ने दीजिएगा, जल्दबाजी मत दिखाइएगा। जहां तक स्टूडेंट्स की बात है, बहुत शुभ समय है। सेहत के अनुसार कफ रोग तंग करेंगे। जहां तक सर्वाष्टक की बात है, आपका सप्तम भाव अत्यंत बली है। बिजनेस जो लोग करते हैं स्पेशली उनको बहुत लाभ यहाँ पे हो सकता है। उनतीस नवंबर सुबह के करीबन दो बजे के आसपास चंद्रमा अपना राशि परिवर्तन करेंगे और आपके चौथे भाव को छोड़कर आपके पंचम भाव में उनका गोचर हो जाएगा। चंद्रमा का पंचम में आना कहीं ना कहीं ठीक माना जाता है, बुरा नहीं माना जाता। आ, हाँ, ओवर थिंकिंग होती है, लेकिन अपने आप क्योंकि ये लक्ष्मी स्थान है, ये त्रिकोण स्थान है, तो शुभता बढ़ती है। प्रॉब्लम यह है कि चंद्रमा बुध की राशि में होंगे और बुध का यहाँ पर प्रभाव भी होगा और मंगल का प्रभाव भी होगा। बुध की दृष्टि या बुध का प्रभाव चंद्रमा पर कंफ्यूजन लाता है और मंगल का प्रभाव चंद्रमा पर गुस्सा लाता है, और इन दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा नहीं होता। और ये कॉम्बिनेशन होगा पंचम भाव में, जो कहीं ना कहीं ओवर थिंकिंग बढ़ाता है, थॉट प्रोसेस का स्थान होता है ये। तो कंफ्यूजन और गुस्सा दोनों ही रहेंगे और ये थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक चीज़ है। अपने विचारों पर जितना नियंत्रण रख सकते हैं उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। धन के स्वरूप में ये समय भी आपका अच्छा ही जाएगा। नवामसा कुंडली बता रही है कि घर में कोई अच्छी न्यूज़ आ सकती है। दशांशा के अनुसार कार्य क्षेत्र में गलतियां हो सकती हैं। लव लाइफ, पुरानी बातों पर झगड़े होंगे, ग्लानि की भावना रहेगी। वैवाहिक जीवन में भी झगड़े इस टाइम पर हो सकते हैं। बर्डन की तरह लगेगा आपको अपना वैवाहिक जीवन। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, थोड़ा सा कंपेयर कीजिएगा कि आसपास के बच्चे क्या पढ़ रहे हैं। सेहत के अनुसार पेट के रोग, सर्वाष्टक में आपका लग्न बली है, तो ये बता रहा है कि हाँ कोई अटका कार्य आपका पूर्ण हो सकता है। एक दिसंबर सुबह के करीबन दस बजे के आसपास चंद्रमा अपना फिर से एक बार राशि परिवर्तन करेंगे और आपके पंचम भाव को छोड़कर आपके छठे स्थान में उनका गोचर हो जाएगा। चंद्रमा का छठे घर में आना मिला जुला सा प्रभाव देता है। यहाँ पे विपरीत राजयोग है, लेकिन मैं बता चुका हूँ चंद्रमा का विपरीत राजयोग कोई बहुत स्ट्रांग नहीं होता। फिर भी जब चंद्रमा छठे घर में आते हैं तो अटका पैसा, अटका कार्य पूर्ण कर सकते हैं, लेकिन व्यर्थ की चिंताएं बहुत बढ़ाते हैं। अच्छी चीज़ है कि गुरु से केंद्र में है तो ये गजकेसरी योग टेक्निकली तो बन रहा है, तो यहाँ से थोड़ा अच्छा प्रभाव आएगा, लेकिन फिर भी व्यर्थ की चिंताओं से बचेंगे तो अच्छा है। किसी पर विश्वास नहीं कीजिएगा, अपना भी कोई पैसा मांगता है इस टाइम गलती से भी मत दीजिएगा। जहाँ तक नवामसा की बात है, गाइडेंस की आवश्यकता इस टाइम पे दिख रही है, किसी बड़े से बातचीत कीजिएगा। दशांशा कुंडली बता रही है कार्य क्षेत्र में बहुत बिजी रहने वाले हैं, लेकिन अच्छा कार्य कर पाएंगे। लव लाइफ, आराम से चीज़ों को आगे बढ़ना बढ़ाना है, कहीं पे भी जल्दबाजी या समय से पहले कुछ करने का प्रयास नहीं करना। वैवाहिक जीवन, कुछ नयापन लाने की आवश्यकता दिख रही है। स्टूडेंट्स, अपने आप को थोड़ा सा फ्लेक्सिबल कीजिए, रिजिड होकर नहीं आगे बढ़ पाएंगे, फ्लेक्सिबिलिटी ला पाएंगे तो अच्छा रहेगा। सेहत के अनुसार पेट के रोग, इंटेस्टाइन की प्रॉब्लम, सर्वाष्टक में आपका अष्टम बलि है तो थोड़ी अनिश्चितता जीवन में आ सकती है। उपाय के स्वरूप में शनि देव को तीन सरसों के तेल के दिए अर्पण कर कर हनुमान चालीसा, शनि चालीसा दो दो बार पाठ करना है। यह मीन यानी कि पाइसेस की तरफ आपके लिए चंद्रमा सत्ताईस नवंबर को आपके तीसरे भाव में रहेंगे वृषभ राशि में, और उनतीस नवंबर सुबह के करीबन दो बजे तक उनका गोचर वहीं पर रहेगा। चंद्रमा का तीसरे भाव में आना अच्छा ही होता है आपके, क्योंकि एक तो अच्छे स्थान के स्वामी है, पंचम भाव के स्वामी है, और वैसे भी तीसरे भाव में चंद्रमा का आना शुभता ही लाता है। कहीं ना कहीं अटके हुए कार्य बनते हैं, व्यक्ति की संकल्प शक्ति बढ़ती है, व्यक्ति का साहस बढ़ता है, कॉन्फिडेंस आता है, एक नयापन आता है, अच्छा दिख रहा है। और यहाँ पर चंद्रमंगल योग भी बन रहा है, ये धन के लिए बहुत अच्छा होता है। सूर्य की पूर्ण दृष्टि है तो पूर्णिमा योग भी बन रहा है, और इसके साथ ही चंद्रमंगल योग धन के लिए अच्छा होता है। मंगल आपके धन स्थान के स्वामी है, भाग्य स्थान के स्वामी है, अपने आप में एक, एक तरह के आपके योग कारक ग्रह है। तो हफ्ते का शुरुआती भाग आपके लिए बहुत अच्छा, संपन्नता, शुभता, ऐश्वर्य सब कुछ लेकर आने वाला है। शुभ समय है, शुभता के साथ ही अपने सारे कार्यों को पूर्ण करने का प्रयास कीजिएगा। भाग्य का भरपूर साथ आपको हफ्ते के शुरुआती भाग में मिलेगा। नवामसा कुंडली बता रही है कि मन में थोड़ी बेचैनी रहेगी, अदरवाइज सब अच्छा है। दशांशा, अपने खर्चे कार्य अपने बिजनेस में कम करने की कोशिश कीजिएगा, और जो लोग काम करते हैं कम बोलने की कोशिश कीजिएगा। लव लाइफ के अनुसार सब कुछ ठीक है, आगे बढ़ते हुए चीज़ें दिख रही हैं। वैवाहिक जीवन थोड़ा क्रिएटिविटी लानी पड़ेगी, बोरिंगनेस से दिख रही है। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है सब कुछ ठीक दिख रहा है, लेकिन अपने आप को ऑर्गेनाइज कीजिएगा। सेहत के अनुसार जोड़ों का दर्द तंग कर सकता है। सर्वाष्टक में आपका छठा भाव अत्यंत बली है। व्यर्थ की चिंताएं हफ्ते के शुरुआती भाग में थोड़ी सी ज़्यादा दिख रही हैं। उनतीस नवंबर सुबह के करीबन दो बजे चंद्रमा अपना राशि परिवर्तन करेंगे और आपके चौथे भाव यानी कि बुध की राशि मिथुन राशि में आ जाएंगे और एक दिसंबर सुबह के दस बजे तक उनका गोचर वहीं पर रहेगा। चंद्रमा का चौथे भाव में आना मिला जुला सा प्रभाव देता है। हर बार मैं बताता हूं कि कारको भावनाशय दोष उत्पन्न होता है, तो ये इमोशनल लेवल पर व्यक्ति को तंग करता है, माताजी की सेहत खराब करता है, घर में कलह कलेश उत्पन्न कर सकता है। एक और थोड़ी सी नेगेटिव चीज़ ये है, नेगेटिव तो नहीं कहूँगा खैर, कि चंद्रमा बुध की राशि में है और बुध महाराज का प्रभाव है, ये व्यक्ति को बहुत कंफ्यूज करता है। तो अपने निर्णयों पर ज़्यादा भरोसा मत कीजिएगा इस टाइम, क्योंकि यहाँ पर आप गलत निर्णय ले सकते हैं। अगर कुछ बड़ा निर्णय लेना है मेरे हिसाब से अवॉइड कीजिएगा। अगर लेना ही है तो किसी व्यक्ति से पूछकर जिस पर आप विश्वास करते हैं उनसे पूछकर ही निर्णय लीजिएगा। मंगल की आठवीं दृष्टि तो बनी रहेगी और मंगल पुनः धनस्थान के लाभ और भाग्य स्थान के स्वामी हैं, तो ये बता रहा है कि आपके लिए धन के स्वरूप में ये समय भी अच्छा रहेगा। बस पर्सनल लाइफ में प्रॉब्लम्स चलती रहेंगी, उस पर कंट्रोल करना है, क्योंकि चंद्रमा यहाँ पे बुध को देखेंगे, बुध चंद्रमा को देखेंगे और ये चौथे और दसवें भाव का आ, कहीं ना कहीं मिलन हो रहा है। तो कार्य क्षेत्र में जो लोग जॉब करते हैं उनको प्रोफेशनल सेटिस्फेक्शन की कमी रहेगी। नवामसा, कुछ कार्य डिले हो सकते हैं। दशांशा, कार्यक्षेत्र में स्ट्रेस रहेगा, बिजनेस में भी थोड़ा स्ट्रेस रह सकता है। लव लाइफ ठीक है, एक नयापन लाने का प्रयास कीजिएगा। वैवाहिक जीवन भी अच्छा ही दिख रहा है। स्टूडेंट्स, थोड़ा सा एक्सपीरियंस और गेन करने की आवश्यकता है। जहां तक सेहत की बात है, कफ रोग आपको तंग कर सकते हैं। सर्वाष्टक में आपका बारहवां स्थान अत्यंत बली है, तो थोड़े खर्चे आपके बढ़ सकते हैं। एक दिसंबर सुबह के करीबन दस बजे के आसपास चंद्रमा अपना राशि परिवर्तन करेंगे और आपके पंचम भाव में विराजमान हो जाएंगे, यानी कि कर्क राशि में, और सप्ताह के अंत तक उनका गोचर वहीं पर रहेगा। चंद्रमा का पंचम भाव में आना कहीं ना कहीं अच्छा ही होता है और आपके लिए तो स्वयं वो अपनी ही खुद की राशि में आ जाएंगे, यानी कि कर्क राशि में, तो ये धन योग, लाभ योग, आ, कहीं ना कहीं लक्ष्मी योग सब बनता है, तो अच्छा है आपके लिए यहाँ पर। और देवगुरु बृहस्पति से भी केंद्र में है तो गजकेसरी योग भी बन रहा है, तो हफ्ते का अंतिम भाग भी शुभता लेकर आ रहा है। लेकिन जब चंद्रमा यहाँ पे होते हैं और भले ही वीक हो या स्ट्रांग हो, ओवर थिंकिंग बढ़ती है। वीक होता है होते हैं चंद्रमा तो नेगेटिव थिंकिंग ज़्यादा होती है, और स्ट्रांग हो जाते हैं तो कभी कभी व्यक्ति वास्तविकता से दूर चला जाता है, तो इस चीज़ पर ध्यान देना है। नवामसा कुंडली बता रही है कि एक पर्सनल लाइफ में एक वैक्यूम है, कमी है जो आपको तंग करेगी पूरे हफ्ते ही कहीं ना कहीं। दशांशा के अनुसार पुरानी गलतियां मत दोहराइएगा, करियर हो या बिजनेस हो। लव लाइफ एक नयापन लाने की आवश्यकता है। वैवाहिक जीवन अच्छा दिख रहा है, एक मैच्योरिटी आती हुई दिख रही है। स्टूडेंट्स थोड़ा रिसेप्टिव बनिए, पहले ही आपको लगता है मुझे सब कुछ आ गया, इसलिए कभी भी ज्ञान पूरा अर्जित नहीं कर पाते। ये थोड़ी प्रॉब्लम भी होती है मीन वालों की, क्योंकि बृहस्पति का प्रभाव होता है तो इनको लगता है हमें सब कुछ आता है, तो इस चीज़ पर ध्यान दीजिएगा। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, आपका सप्तम भाव अत्यंत बली है, बिजनेस में कुछ अच्छा आपको करने को अवसर मिल सकता है। आ, हाँ, सेहत के हिसाब से एंग्जाइटी और ओवर थिंकिंग तंग करेगी। उपाय के स्वरूप में आपको महादेव का दूध से अभिषेक कर कर ओम नीलकंठाय नमः मंत्र का एक सौ आठ बार जाप करना है। आशा करता हूँ वीडियो आपके काम आएगी। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः।